अस्सलाम viewers, welcome to Champion Learnings. मैं हूं Usman Shahzad और आज हम बात करेंगे JRR Tolkien के बारे में। अब JRR Tolkien जो हैं वो बहुत ही कमाल के इंग्लिश राइटर थे और उन्होंने बहुत सारे फैंटेसी वर्क्स पब्लिश किए जिसमें टॉप ऑफ द लिस्ट हैं द हॉबिट और the lord of the rings. अब उनकी एक बड़ी कमाल की क्वालिटी थी कि वो डिटेल्स पे बड़ा फोकस करते थे अपनी राइटिंग्स में। lord of the rings में भी उन्होंने यही किया और इसी वजह से उनको चौदह साल लगे lord of the rings को कंप्लीट करने में। अब बेसिकली उनके हिसाब से हमें एक क्रिएटर ने क्रिएट किया, लेकिन हम क्रिएटर्स नहीं हैं, लेकिन हम सब क्रिएट कर सकते हैं। तो इसका मतलब यह है जो भी एलिमेंट्स नेचर ने क्रिएट किए हैं उनको हम किसी तरह से अरेंज कर सकते हैं कुछ कंस्ट्रक्टिव करने के लिए या कुछ ऐसा करने के लिए जो देखने में खूबसूरत लगे, जिस तरह से टोल्किन ने किया। Different experiences of life, different mythologies, different जगहों से उन्होंने नॉलेज को एक्यूमुलेट किया और एक फन तरीके से एक स्टोरी नैरेटिव बिल्ड कर दिया जो कि पढ़ने वाले को मजा आता है पढ़ के। और ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा एथिकली या मॉरली ठीक होगा, हो सकता है वो ख़राब भी हो, लेकिन क्रिएटिवली वो मज़ा आएगा आपको पढ़ के। बहुत छोटी एज से ही टोल्किन को लैंग्वेजेस का बहुत शौक था और बल्कि उन्होंने अपनी खुद की लैंग्वेजेस इन्वेंट भी की थी, तो लैंग्वेजेस का उनको बहुत शौक था। बल्कि उन्होंने इस लैंग्वेज लर्निंग और लैंग्वेज कंस्ट्रक्टिंग शौक को उन्होंने अपनी बुक्स में भी यूज़ किया। बहुत छोटी एज से ही उन्होंने इकोलॉजी के अंदर भी इंटरेस्ट डेवलप किया, नेचर में, ट्रीज में, और ये सारे एलिमेंट्स अब ऐसे हैं जो कि आप अपनी स्टोरीज में यूज़ कर सकते हो और ये टोल्किन ने किया बहुत अच्छे तरीके से। मतलब चाहे आप डिस्क्रिप्शंस में यूज़ कर लो, उसके अराउंड कोई नैरेटिव बिल्ड कर लो, वो अब आपके ऊपर है। अब उनका जो काम है वो बड़ा कमाल का है। उन्होंने ना सिर्फ चिल्ड्रन स्टोरीज का एलिमेंट डाला अपनी स्टोरीज में, बल्कि उन्होंने एडल्ट थीम्स भी डाले, तो उनको हर तरह की ऑडियंस मिल गई इस वजह से। और इस चीज़ के अलावा उन्होंने बहुत सारे ऐसे मॉरल लेसन्स भी डाले। अब उस टाइम पे क्या था, सोशल मीडिया तो था नहीं, लेकिन उनको लेटर्स आते थे अपने फैंस की तरफ से और वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाते थे उनको आंसर करने में, और जो भी इस फैंस के क्वेश्चंस होते थे वो डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस देते थे उस पर और बताते थे बेसिकली कि आपको लैंग्वेजेस को किस तरह इंटरप्रेट करना है। बल्कि उनकी ज़िंदगी का ये बड़ा कमाल का किस्सा है जो कि कहा जाता है जहाँ से उन्होंने राइटिंग शुरू की। एक बारी क्या हुआ कि वो एग्ज़ाम पेपर्स मार्क कर रहे थे, उनके पास बहुत सारे एग्ज़ाम पेपर्स पड़े थे, तो एक क्वेश्चन पेपर ऐसा आया जिसमें किसी स्टूडेंट ने एक ब्लैंक पेज छोड़ा हुआ था। अब उनको भी ये चीज़ पता नहीं है कि उनको ये थॉट कैसे आया, लेकिन उन्होंने उस ब्लैंक पेपर के ऊपर एक सेंटेंस लिखा, in the hole in the ground there lives a hobbit.
और फिर ये चीज़ उनके अंदर आई कि यार इसको मुझे एक लॉन्गर नैरेटिव में लिखना चाहिए। वो बेसिकली टेस्ट करना चाहते थे, क्या मैं लॉन्गर नैरेटिव्स लिख सकता हूँ, क्या मैं ऐसी स्टोरीज लिख सकता हूँ जो कि इंगेजिंग हो, क्या मैं वाकई कैपेबल हूँ, क्या मेरे पास आइडियाज़ हैं, क्या मेरे पास ऐसा मटेरियल है जो कि इंटरेस्टिंग होगा किसी तरह से रीडर्स के लिए। तो ये चीज़ उन्होंने बखूबी की। अब जो भी उन्होंने लिखा अपनी ज़िंदगी में, चाहे वो राइटिंग्स हों चाहे वो पोएम्स हों, ये सारी चीज़ें उनके अपने एक्सपीरियंसेस ऑफ लाइफ से इंस्पायर्ड है। जो भी उन्होंने एक्सपीरियंस किया, जो भी उन्होंने देखा, कुछ उन्होंने ऑब्जर्व भी किया। बल्कि ये बात कही जाती है कि लॉर्ड ऑफ द रिंग्स में एक कैरेक्टर है गैंडाल्फ, उसका आइडिया उनको एक आर्ट वर्क से मिला। उन्होंने कोई पेंटिंग देखी और उससे उनको आइडिया आया। तो बेसिकली कहने का मकसद ये कि जब भी आप लिखने बैठते हो ना, तो आप डिफरेंट चीज़ों से अपना मटेरियल गैदर कर सकते हो। करोगे आप गैदर ही, एक तरीके से अमेलगमेट करोगे हर चीज़ को। जब भी आप लिखने बैठते हो ना, तो आप अपने एक्सपीरियंसेस ऑफ लाइफ में डिग करते हो और आपका एक स्पेक्ट्रम है ऑफ लाइफ, उसको दिमाग में रखते हुए आप एक स्टोरी, एक नैरेटिव बिल्ड करते हो। तो वो आपके स्पेक्ट्रम के हिसाब से यूनिक होता है, उसमें आपका फिल्टर लगा हुआ होता है। और जो इंस्पिरेशन है वो आपको कहीं से भी मिल सकती है, चाहे आप कोई चीज़ ऑब्जर्व की, चाहे आपने कोई चीज़ देखी या कोई एक्सपीरियंस किया, कोई बंदा ऐसा था आपके इर्द गिर्द, तो वो आपका इवेंचुअली आपका कैरेक्टर बन सकता है आपकी स्टोरी में, क्योंकि स्टोरी तो आपकी है। You are the master of your own universe. एक बात टोल्किन के बारे में बहुत बोली जाती है कि उनको कल्चर्स का बहुत शौक था, लैंग्वेजेस का बहुत शौक था, लेकिन उनको ट्रैवल करने का बहुत शौक नहीं था। वो एक सिंपल क्वाइट लाइफ में खुश रहते थे। और आई थिंक ये जो इंडिविजुअलिटी है और ये इंट्रोवर्टेडनेस है, ये सारे राइटर्स में होती है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल पे होती है। अब जो स्टोरीज टोल्किन ने लिखी वो सारी विद टाइम इवॉल्व होती गई, और यही फ़ायदा होता है एक्चुअली स्टोरीज पे टाइम लगाने का, कि आहिस्ता आहिस्ता आपकी स्टोरी भी इवॉल्व होती जाती है नेचुरली और आपके कैरेक्टर्स भी इवॉल्व होते जाते हैं। और ये कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि उन्होंने प्लान किया इस चीज़ को, ये खुद ही नेचुरली होता गया। अब टोल्किन के हिसाब से जिस बंदे में वाकई फेथ होता है ना, वो अपने पाथ पे स्टिक रहता है, चाहे कुछ भी हो, चाहे रोशनी हो चाहे अंधेरा हो, वो अपने पाथ से नहीं हटता। उसकी आदत ही ऐसी नहीं होती। अब उनके हिसाब से जो ड्रीम होता है ना, वो बहुत सारी रियलिटीज जिंदगी के मिला भी लो तब भी उससे ज़्यादा पावरफुल होता है, क्योंकि उसमें इमेजिनेशन का रोल आ जाता है। रियलिटी तो वो बाद में जाके बनता है ना ड्रीम, पहले तो आप इमेजिन ही करते हो उसको। अब अगर आप एग्जाम्पल लो तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर राइटिंग की एग्जाम्पल ले लें, तो जो भी एक राइटर पेपर पे लाता है पहले उसको इमेजिन करता है और वो बहुत सारे एक्सपीरियंसेस से डिग करता है, बहुत सारे लोगों की लाइफ से चीज़ें उठाता है, चाहे किसी के बारे में पढ़े, चाहे किसी की रियलिटी से कुछ इवेंट्स एक्सपीरियंसेस उठाए, वो कुछ भी हो, लेकिन पहले इमेजिन करता है, सारी स्टोरी को अपने माइंड में पहले लिखता है, उसके बाद पेपर पे लाता है। अब टोल्किन के हिसाब से बेसिकली जो वाइज लोग होते हैं वो उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करते हैं जिनके बारे में उनको पता होता है। अगर नहीं पता होता तो वो बात नहीं करते। और ये चीज़ वाइज भी है ना, अगर एक चीज़ के बारे में आपको पता ही नहीं है, नॉलेज ही नहीं है, तो आपको बात करनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप उसके बारे में कुछ गलत बात कर दोगे। अब बेसिकली टोल्किन से एक इंटरव्यूअर ने पूछा कि आप क्या चाहते हो कि आपको कैसे याद रखा जाए, ऐसा इंसान जिसने कुछ बोला या ऐसा इंसान जिसने कुछ बनाया। तो टोल्किन का बहुत ही कमाल का आंसर था इसके रिस्पॉन्स में। उन्होंने कहा कि कोई भी ऐसी चीज़ जो बनाई जाए, जब तक वो कुछ कहे ना तो उसको याद नहीं रखा जाएगा। और ये बात सच है, क्योंकि आप बहुत सारे राइटर्स को देख लो जो भी याद रखा जाता है जिनको, उन राइटर्स में सबसे कमाल की बात यही है कि उन्होंने अपने नैरेटिव्स में कुछ ना कुछ कहा, अपने कैरेक्टर्स के थ्रू कहा, कुछ रियलिटीज़ को शायद उन्होंने पोर्ट्रे किया। तो कुछ राइटर्स ने, जैसे कि टोल्किन भी, उन्होंने एक फैंटेसी सेटिंग में बहुत सारे मॉरल लेसन्स दिए, इसीलिए उन राइटर्स को याद रखा जाता है। तो व्यूअर्स, I hope इस वीडियो से आपको ना सिर्फ टोल्किन की ज़िंदगी के बारे में बल्कि इन जनरल ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वाकई सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।